Hello friends, आपके अपने ही चैनल ठीक है में स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षा विभाग से जुड़ी तमाम अपडेट्स के बारे में। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर अतिथि शिक्षकों को नियमित करने को लेकर आज धरना गर्दनी बाग में लगातार विभिन्न मुद्दों पर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। वो एस टी अभ्यर्थियों जो दो गुटों में बढ़ चुके हैं उनके द्वारा धरना प्रदर्शन हो रहा है। साथ ही आप अतिथि शिक्षकों का स्क्रीन पर देख, देख सकते हैं उनका धरना प्रदर्शन और बीटेट बिहार टेट को मांग के लेकर पुरजोर धरना प्रदर्शन देखने को मिल रहा है और लगातार अभ्यर्थी जो हैं पटना में गर्दनी बाग में जुट रहे हैं। क्या कुछ है इसमें खास, आइए देखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आपको सिक्स फेज सेवन फेज या शिक्षा विभाग से जुड़ी तमाम जानकारियाँ सबसे पहले मिल सकें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि आपका ये छोटा सा सपोर्ट हमारी हौसला अफजाई करता है और हम वीडियो बनाने को लेकर तत्पर रहते हैं। तो विश्वविद्यालय के अतिथि शिक्षकों ने अब नियमितीकरण की मांग करने की मांग कर दी और इसके लिए उन्होंने पटना गर्दनी बाग में धरना भी दिया है। शिक्षा मंत्री से मांग की है कि सभी अतिथि शिक्षकों को नियमित असिस्टेंट प्रोफेसर की तरह नियुक्त किया जाए। अब अगला हमारा जो अपडेट है कि नियुक्ति को मांग कर लेकर मिला प्रतिनिधि मंडल। जी हाँ, all Bihar trained librarian association Bihar Pradesh committee के सात सदस्यीय प्रतिमंडल ने बिहार विधान परिषद के सदस्य प्रमोद चंद्रवंशी से मुलाकात की। आपको बताते चलो दोस्तों, लाइब्रेरियन की भी अभी बहाली और नियुक्ति अटकी पड़ी हुई है। लाइब्रेरियन की नियुक्ति घोषणा शिक्षा मंत्री ने बिहार विधानसभा सत्र के दौरान की थी, लेकिन अब तक अधिसूचना जारी नहीं है। इससे हजारों छात्र की उम्र समाप्ति की ओर है और राज्य भर के लाइब्रेरी साइंस के छात्र अधिसूचना नहीं जारी होने से परेशान चल रहे हैं। विकास चंद्र ने बताया कि राज्य में दस हज़ार से अधिक हाई स्कूल और कॉलेजों में लाइब्रेरियन के पद है, लेकिन सरकार द्वारा उस पर ठोस पहल नहीं की जा रही है। ये तो बात है कि शिक्षा विभाग पर जितना सरकार द्वारा कहा जाता है कि फोकस की जा रही है, उसका आधा नाम मात्र भी नहीं है। शिक्षकों के वेतन विसंगति दूर करने का दिया आश्वासन। बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं आपको मनोज कुमार जी, उनके देखरेख में चालीस शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल शनिवार को शिक्षकों के विभिन्न लंबित मामलों को लेकर डीपीओ के साथ दूसरे दौर की वार्ता की और वार्ता में डीपीओ ने बताया अगर वेतन विसंगति दूर है तो उसको दूर करने का प्रयास किया जाएगा, अन्य मांगों पर जल्द कार्रवाई का आश्वासन दिया। अगर नेक्स्ट खबर की बात करें तो शिक्षक नियोजन में सहयोग नहीं करने वाले तो तीन पूर्व पंचायत सचिव को शोकॉज। जी हाँ, दौलतपुर पंचायत में 20 लाख की योजना अधूरी फंसेंगे पंचायत सचिव। इससे डिटेल्स पढ़ने से पहले एक और अपडेट है कि नियोजन के मामले में शोकॉज, वही बात है। और ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी द्वारा जो आपको बीएड का एग्जाम लेने वाला था, दो बार स्थगित करके नई डेट फिर से सुनिश्चित की गई है। आप देख सकते हैं छः सात दो हज़ार बाईस को बुधवार को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से अपराह्न एक बजे तक पूर्व निर्धारित केंद्रों पर होगी बीएड का एंट्रेंस एग्जाम। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और SSC multi tasking staff MTS tier one exam admit card released, exam start पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस। जो, जो जो भी इससे जुड़े हैं आप देख लीजिएगा दोस्तों। और क्या कुछ खबर है आइए देखते हैं।
एक अजीब सा मामला नवादा से चलकर आ रहा है कि नवादा में फर्जी प्रमाण पत्र पर बहाल महिला शिक्षक गिरफ्तार, बारह साल से कर रही थी नौकरी। आप ही बताइए दोस्तों, अगर फर्जी प्रमाण पत्र के द्वारा आप गए हैं शिक्षक शिक्षक के पेशा में तो हो सके किसी भी विभाग में जाए, आपको डर बना रहता है। फर्जी प्रमाण पत्र पर बहाल एक महिला शिक्षक को गिरफ्तार किया गया। रविवार को मेसकोट थाना की पुलिस ने पुलिस से सिरदला थाना की पुलिस के सहयोग से शिक्षिका को गिरफ्तार किया है और बताया गया कि गिरफ्तारी ससुराल सिरदला थाना क्षेत्र के मंडल गांव से दो हज़ार दस से कार्यरत थी और वहीं फर्जान फर्जी प्रमाण पत्र दिखाकर नौकरी प्राप्त की थी। इसके बाद इक्कीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को शिक्षिका के खिलाफ मेसकोर थाना में कांड संख्या इतना दर्ज कराया गया। तो मामला सामने आया ऐसा एफआईआर दर्ज के बाद से शिक्षिका फरार चल रही थी। देखिए, फर्जी पर फर्जी शिक्षक तभी पकड़ाएंगे जब उसके पीछे कोई लगा रहेगा, कोई अपना या कोई जिसके खुन्नस निकालनी होगी, अन्यथा ऐसे फर्जी शिक्षकों को पकड़ना सरकार डेट पे डेट देती है, पोस्टपोन करती है ताकि आप सब कुछ सही करवा लें। खैर, मिलते हैं, देखते हैं अगला क्या कुछ खबर है। डिटेल्स में अगर पढ़ें तो इसको चार वार्ड में नल जल की कई योजना है अधूरी, ये पंचायत सचिव पे होगी कार्रवाई, ये हमारी काम की खबर नहीं है। अगर भोजपुर जिले में शिक्षक नियोजन के दौरान विभिन्न प्रखंडों के तत्कालीन पंचायत सचिव द्वारा कागजात नहीं सौंपा गया था, इस मामले को गंभीरता से लेते हुए डीएम राजकुमार ने तत्कालीन तीन पंचायत सचिव से स्पष्टीकरण मांगी है। ये आपका आरा से खबर है। फूल परास बाबू रही में हिंदी में नियोजन, डीओ ने नियोजन इकाई को दिया आदेश। ये मधुबनी से खबर है। जिले के दो प्रखंड शिक्षक नियोजन के मामले में गड़बड़ी पर डीओ ने संबंधित नियोजन इकाई से जवाब मांगा है। और बताते चले कि नियोजन इकाई फूल परास में हिंदी विषय में वर्ग छः से आठ के तहत यूआरएफ कोटि में चयनित अभ्यर्थी स्वाति कुमारी के चयन मामले में डीओ को नसीम अहमद ने शोकोज किया है। उन्होंने अपने आदेश में बताया कि स्वाति कुमारी का विषय लेखांकन एवं नित्य सहायक अर्थशास्त्र एवं वाणिज्यिक ही है, लेकिन इनका चयन हिंदी विषय के लिए कर लिया गया, जो कि मान्य नहीं। ऐसे में सभी संबंधित से शोकोज करते हुए तत्काल स्वाति के भुगतान संबंधित किसी भी प्रकार की अनुवर्ती कार्रवाई पर रोक लगा दिया गया। इस तरह बाबू बराही में कक्षा छः से आठ के लिए रमेश कुमार का भी चयन हिंदी विषय के लिए कर लिया, जबकि इनका विषय भी हिंदी नहीं रहा, इनका विषय इतिहास, समाजशास्त्र एवं मनोविज्ञान रहा। तो ये कुछ खबर है। ऐसे छोटी बड़ी आपको फर्जीवाड़ा देखने को मिलती रहती है। 7th phase में ऑनलाइन प्रोसेस होगी तो थोड़ा कम देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं कुछ और ख़ास बातों के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो पे बने रहे, चैनल पे बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।